आज के वीडियो में संघ Coelenterata के टोटल क्वेश्चन लेकर के आए हैं और पिछले वीडियो में मैंने संघ Coelenterata अथवा निडेरिया पर फुल लेक्चर दिया था, पूरी थ्योरी चित्र सहित डिटेल से समझाई थी। यदि आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर के देख लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, दंश कोशिका अथवा निमेटोसिस्ट है एक। ऑप्शन इसमें सही होगा डी वाला, कोशिका का भाग होती है, कोशिका का भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा में जनन किसके द्वारा होता है? तो ऑप्शन इसमें सही होगा डी, लैंगिक तथा अलैंगिक प्रकार से हाइड्रा में जनन होता है। अगर इसमें लैंगिक प्रकार को देखा जाए, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को देखा जाए, तो लैंगिक जनन विपरीत परिस्थितियों में होता है। जब तालाब में जल सूखने लगता है, CO2 की अधिक मात्रा होने लगती है, भोजन की कमी होती है, तो लैंगिक जनन होता है हाइड्रा में। और लैंगिक जनन की क्रिया में इसके शरीर पर छोटी-छोटी गांठों जैसे गोनड्स बन जाते हैं, गोनड्स का निर्माण हो जाता है। तो इस तरह से जनन होता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, इस तरह से गोनड्स बन जाते हैं। और अलैंगिक जनन में या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, मुकुलन के द्वारा या बडिंग के द्वारा जनन होता है। और हाइड्रा में क्लीवेज टोटल होलोब्लास्टिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेली मछली किस वर्ग से संबंधित है? जेली मछली जो है वो किस वर्ग में पाई जाती है? तो इसका आंसर सही होगा पहला, साइफोजोआ में पाई जाती है अथवा स्काइफोजोआ इसको भी हम कह सकते हैं, स्काइफोजोआ। और जेली मछली को जेली फिश अथवा ऑरिलिया भी कहते हैं, ऑरिलिया। और इसी वर्ग के अंतर्गत राइजोस्टोमा भी आता है, राइजोस्टोमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सीलेंट्रेट है? इनमें से कौन एक सीलेंट्रेट है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, समुद्री पेन, समुद्री मछली, समुद्री अर्चिन, समुद्री खीरा। इसमें ऑप्शन सही होगा पहला, समुद्री पेन एक सीलेंट्रेट है। शेष सभी जंतु इकाइनोडर्मेटा संघ के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरल चट्टाने कौन से जंतु बनाते हैं? ऐसे कौन से जंतु हैं जो कोरल चट्टानों का निर्माण करते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, सीलेंट्रेट्स कोरल चट्टाने बनाते हैं। और आपको बता दें कि इस प्रकार की चट्टाने समुद्र के अंदर पाई जाती हैं, समुद्र के अंदर। और हिंदी में इन्हें प्रवाल शैल भी कहते हैं, प्रवाल शैल। और ये कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा है, हाइड्रा क्या है? उभय लिंगाश्रयी, जरायुज, एक लिंगाश्रयी, लैंगिक अंगों का भाव। तो ऑप्शन सही होगा इसमें से पहला, उभय होता है और उभयलिंगाश्रयी यानी द्विलिंगी होता है। कुछ हाइड्रा जो होते हैं वो एक लिंगी भी होते हैं, अधिकतर हाइड्रा उभयलिंगाश्रयी ही होते हैं। और उभयलिंगाश्रयी में अन्य जंतुओं को अगर देखा जाए तो केचुआ है, टेपवार्म है, जोंक है, ये भी सभी क्या होते हैं, द्विलिंगी अथवा उभयलिंगी होते हैं। और द्विलिंगी या उभयलिंगी ऐसे जंतु जिनके एक ही शरीर में नर और मादा जनन अंग पाए जाते हैं, उसे ही उभयलिंगाश्रयी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रचलन का मैथुन से संबंध नहीं है। किसमें प्रचलन का मैथुन से संबंध नहीं होगा? तो हाइड्रा में प्रचलन का मैथुन से संबंध नहीं है, क्योंकि इसमें जो प्रचलन अंग होते हैं वो फ्लैजिला और स्यूडोपोडिया पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ Coelenterata को स्थापित किया गया है, किस पर स्थापित किया गया है? तो जो संघ Coelenterata है ये संगठन के ऊतक स्तर पर स्थापित है, यानी जब बहुत सी कोशिकाएं मिल जाती हैं आपस में एक जैसा कार्य करने लगती हैं, या कई सारी कोशिकाएं एक जैसा कार्य करने के लिए एक विशेष संरचना का निर्माण करती हैं, तो उसे ही ऊतक कहा जाता है। तो ऊतक संगठन यानी इसमें ऊतक पाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हाइड्रा की एक कोशिका में कशाभिका एवं पादाभ दोनों पाए जाते हैं। इनमें से कौन सी ऐसी कोशिका है जिसमें कशाभिका यानी फ्लैजिला और पादाभ यानी स्यूडोपोडिया दोनों पाए जाते हैं? तो आंसर सही होगा डी, पोषक कोशिका। जो हाइड्रा है, हाइड्रा में फ्लैजिला और स्यूडोपोडिया किस कोशिका में पाए जाते हैं? तो ये दोनों जो फ्लैजिला होते हैं, जो स्यूडोपोडिया होते हैं, दोनों प्रचलन अंग होते हैं और ये दोनों पोषक कोशिका के अंतर्गत पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा है, हाइड्रा क्या है पूछा गया है, तो ऑप्शन सही होगा इसमें से सी, अलवणीय जलीय, यानी अलवणीय जलीय का मतलब है कि समुद्री जल में नहीं पाया जाता है, सादे जल में पाया जाता है या मीठे जल में पाया जाता है। और अरीय सममित एवं द्विस्तरीय, इनके बारे में डिटेल से समझने के लिए अरीय सममित क्या है, द्विस्तरीय क्या है, आप मेरा लेक्चर वाला वीडियो देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा में उपकला पेशी कोशिकाएं पाई जाती हैं। हाइड्रा में उपकला पेशी कोशिकाएं कहा गया है, तो ऑप्शन सही होगा इसमें से दोनों, ए व बी दोनों में, यानी अंतस्थ त्वचा और बाह्य त्वचा दोनों में, यानी एंडोथीलियम और एपिडर्मिस दोनों में उपकला पेशी कोशिकाएं पाई जाती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, फंजिया का साधारण नाम है। फंजिया का साधारण नाम क्या होता है? देखिए इसको लेक्चर में मैंने समझाया भी था। तो फंजिया का साधारण नाम कुकुरमुत्ता कोरल होता है, यानी फंजिया जो है ये कुकुरमुत्ता कोरल के नाम से भी जानी जाती है। और लाल कोरल कोरेलियम है, मस्तिष्क कोरल मिएंड्रना है, आर्गन पाइप कोरल ट्यूबीपोरा को कहा जाता है। लाल कोरल कोरेलियम, मस्तिष्क coral Meandrina, organ pipe coral Tubipora को कहा जाता है। सभी चीजें अच्छे से याद रखेंगे, कहीं से भी प्रश्न बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुरूपता देखी जाती है। बहुरूपता इस किसमें देखी जाती है? Polymorphism is seen in.
आंसर सही होगा इसमें से पहला, सीलेंट्रेटा में बहुरूपता पाई जाती है। यानी सीलेंट्रेटा संघ के जो जंतु होते हैं इनके शरीर कई रूपों में देखे जाते हैं और जब कई रूपों में शरीर दिखता है तो उसे ही पॉलीमॉर्फिज्म कहा जाता है, बहुरूपता कहा जाता है। और अगर सीलेंट्रेटा की मुख्य रूप से बात करें तो दो रूपों में पाई जाती है, पॉलिप और मेड्यूसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटाजेनेसिस पाया जाता है। मेटाजेनेसिस किसमें पाया जाता है? आंसर सही होगा बी, ओबेलिया में मेटाजेनेसिस पाया जाता है। और सीलेंट्रेटा संघ के कुछ जंतुओं में अलैंगिक और लैंगिक अवस्थाओं का जो जीवन चक्र है वो पीढ़ी एकांतरण होता है, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है, इसे ही मेटाजेनेसिस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटाजेनेसिस किस वर्ग के जंतुओं में देखने को मिलती है? अभी तो हम लोग जानते हैं कि सीलेंट्रेटा में मेटाजेनेसिस, लेकिन अब वर्ग की बात की गई है, किस वर्ग में जंतुओं में देखने को मिलती है, तो इसमें ऑप्शन सही होगा पहला हाइड्रोजोआ। इसको मैं भी मैंने थ्योरी में समझाया था कि हाइड्रोजोआ के अंतर्गत मेटाजेनेसिस देखने को मिलती है या अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है, तो हाइड्रोजोआ इसमें सही हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटाजेनेसिस की परिघटना देखने को मिलती है। देखिए अब इसमें संघ को लेकर कोई क्वेश्चन किया गया है, कई तरीके से एक ही क्वेश्चन को पूछा जाता है, इसमें संघ को पूछ लिया गया है। तो मेटाजेनेसिस की परिघटना देखने को किसमें मिलेगी? सीलेंट्रेट्स में मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक त्रिज्यतः सम्मित अकशेरुकी प्राणी जिसमें केवल ऊतक विभेदन है रखा जाएगा, किसमें रखा जाएगा? तो ऑप्शन सही होगा निडेरिया में रखा जाएगा या सीलेंट्रेटा में रखा जाएगा, क्योंकि सीलेंट्रेटा का नया नाम निडेरिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इफायरा लार्वा किसके जीवन चक्र में होता है? इफायरा लार्वा, इसको भी मैंने बताया था लेक्चर में। इफायरा लार्वा ऑरेलिया के जीवन चक्र में बनता है, जो ऑरेलिया है इसके जीवन चक्र में बनता है। और ऑरेलिया क्या है? तो जेलीफिश होती है। और ऑरेलिया में तीन लार्वा अवस्थाएं बनती हैं, प्लेनुला, स्काइफोस्टोमा और इफायरा। जबकि जो ओबिलिया है, ओबिलिया में केवल प्लेनुला लार्वा अवस्था पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ ज्वालामुखीय द्वीपों के तटों के पास पाई जाने वाली प्रवाल भित्ति कहलाती है। जो ज्वालामुखी द्वीप होते हैं उनके तट हैं, तटों के पास में कौन सी प्रवाल भित्ति पाई जाती है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से डी, तटीय प्रवाल भित्ति पाई जाती है। और आपको बता दें जो तटीय प्रवाल भित्ति है ज्वालामुखी के द्वीपों के पास तटों पर बनती है। जो प्रवाल रोधिका है, अब यहाँ पर प्रवाल रोधिका आगे पूछा जा सकता है, तो प्रवाल रोधिका है ये किनारों से दूर बनते हैं, जो ज्वालामुखी के किनारे होते हैं उनसे दूर बनते हैं। और जो प्रवाल द्वीप वलय हैं ये लैगून के चारों ओर बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरल चट्टाने कौन से जंतु बनाते हैं? कोरल चट्टाने, coral reefs are formed by Coelenterata जो होते हैं ये कोरल चट्टानों का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन एक कोरल नहीं है?
Which of the following is not a coral? Answer सही होगा इसमें से डी, साइनिया जो है ये कोरल नहीं है। और जो पिनेटुला है, ट्यूबिपोरा है, ऑक्यूलाइना है, एक प्रकार के कोरल हैं, लेकिन साइनिया कोरल नहीं है। साइनिया संघ Coelenterata के जो स्काइपोजोआ वर्ग है, स्काइफोजोआ परिवार से है, जबकि जो अन्य तीनों हैं ये एंथोजोआ परिवार से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु परजीवी नहीं है? मच्छर, फीताकृमि, समुद्री एनीमोन, जोंक। कौन सा जंतु परजीवी नहीं है? Which of the following is non parasitic animal? Answer सही होगा इसमें से सी, समुद्री एनिमोन परजीवी नहीं है, पैरासिटिक एनिमल नहीं है। जो फीता कृमि है, जोंक है, मादा मच्छर है, ये सभी पैरासिटिक एनिमल हैं, परजीवी मच्छर होते हैं, जबकि समुद्री एनिमोन नहीं है, यह एक सहभोजी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा में पुनर्जनन होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, regeneration in occurs by, option सही होगा इसमें से सी, मार्फोलैक्सिस से होता है, मार्फोलैक्सिस। आपको बता दें कि जो पुनर्जनन है अथवा जो रीजनरेशन है दो प्रकार से होता है। एक तो अभिरूपांतरण यानी कि इपीमॉर्फोसिस से, जब शरीर का कोई भी भाग फिर से उत्पन्न हो जाता है तो उसे ही एपिमॉर्फोसिस कहा जाता है। और जो मॉर्फोलैक्सिस है, जब एक छोटे से भाग से संपूर्ण जीव का निर्माण हो जाता है, जैसे हाइड्रा में है, स्पंज में है, ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा में शारीरिक संगठन होता है। तो हम सभी लोग ये क्वेश्चन अभी पहले पढ़ चुके थे, थोड़ा सा बदला हुआ है, अलग तरीके से दिया गया है। तो हाइड्रा में शारीरिक संगठन ऊतकीय स्तर का होता है, ऊतकीय स्तर का। और हम सभी लोग जानते हैं जो हाइड्रा है इसमें बहुत सी कोशिकाएं आपस में मिलकर एक समान कार्य करने लगती हैं या एक समान कार्य करने के लिए व्यवस्थित हो जाती हैं, और शारीरिक संगठन बहुकोशिकीय स्तर का हो जाता है या ऊतकीय स्तर का हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जंतु में तंत्रिका तंत्र पाया जाता है लेकिन मस्तिष्क नहीं होता? तो आंसर इसमें सही होगा बी, हाइड्रा में तंत्रिका तंत्र पाया जाता है, नर्वस सिस्टम पाया जाता है, लेकिन ब्रेन नहीं होता है, मस्तिष्क नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओबिलिया के मेटाजेनेसिस के संबंध में निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से बी, हाइड्रेंथ लैंगिक अवस्था, ये सही सुमेलित नहीं है। पॉलिप या हाइड्रेंथ अलैंगिक अवस्था होती है, लैंगिक अवस्था नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुरूपी प्राणी। तो बहुरूपी प्राणी इसमें से ऑप्शन सही होगा पहला, हाइड्रेक्टेनिया बहुरूपी प्राणी के अंतर्गत आता है या पॉलीमॉर्फिक एनिमल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जंतु समूह phylum Coelenterata वर्ग एक्टिनोजोआ के उपवर्ग हेक्साकोरेलिया में सम्मिलित है? ऑप्शन इसमें सही होगा बी यूट्रिसिना जोएंथस और एडवर्डसिया ये सम्मिलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंसिका है, दंसिका क्या है? तो इसमें ऑप्शन सही होगा सी, एक कोशिका का भाग होती है दंसिका। व्हाट इज निमेटोसिस्ट? तो पार्ट ऑफ सेल होती है। और आपको बता दें, दंसिका अथवा निमेटोसाइट्स की उपस्थिति Coelenterata संघ के जंतुओं का विशेष लक्षण होता है और ये निडोसाइट या निडोब्लास्ट के नाम से भी जानी जाती हैं। निडोसाइट या निडोब्लास्ट भी कहा जाता है। और ये विशेष तरीके के कोशिकांग होते हैं, पार्ट ऑफ सेल्स होते हैं और इनमें हिप्नोटॉक्सिन नामक जहरीला पदार्थ भरा रहता है, विषैला पदार्थ भरा होता है, जो कि प्रोटीन तथा फिनॉल का मिश्रण होता है। प्रोटीन और फिनॉल का मिश्रण होता है जो हिप्नोटॉक्सिन विष होता है। और निडोब्लास्ट स्वतंत्र छोर पर एक धागे नुमा संरचना होती है जिसमें कांटे लगे होते हैं, दंश प्रवर्ध कहलाते हैं। जो कांटे होते हैं क्या कहते हैं? दंश प्रवर्ध कहा जाता है। और इसी से या निमेटोसिस्ट की सहायता से ही हाइड्रा अपने शिकार को पकड़ता है और सुरक्षा भी करता है। अधिक जानकारी के लिए मेरा लेक्चर वाला आप वीडियो देखिए, उसमें मैंने डिटेल से चित्र सहित समझाया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिप्नोटॉक्सिन नामक विषैला पदार्थ किसमें होता है? तो हम सभी लोग जान गए हैं, निमेटोसिस्ट में हिप्नोटॉक्सिन नामक विषैला पदार्थ पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा की दंश कोशिका से निकलने वाला विषैला द्रव है। जो हाइड्रा है उसकी दंश कोशिका से कौन सा विषैला द्रव निकलता है? तो देखिए उसी क्वेश्चन को घुमाकर कैसे पूछा गया है, तो इसमें ऑप्शन सही होगा हिप्नोटॉक्सिन नामक विषैला पदार्थ या विषैला द्रव निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा के निमेटोसिस्ट में पाया जाने वाला विषैला पदार्थ है। उसी क्वेश्चन को फिर से पूछा गया है किस तरह से घुमा करके, तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा? हिप्नोटॉक्सिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंसिका निम्न में पाई जाती है। तो दंसिका Coelenterata संघ में पाई जाती है, सीलेंट्रेट्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओबिलिया की संवेदी कोशिकाएं हैं। ओबिलिया की संवेदी कोशिकाएं लिथोसाइट्स होती हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ओबिलिया में मेड्यूसा की जो एपिडर्मिस होती है, एपिडर्मिस स्तर में या एपिडर्मिस लेयर में लिथोसाइट नामक कोशिकाएं पाई जाती हैं, जो स्टेटोलिथ या आटोलिथ नामक पदार्थ स्रावित करती हैं। जो लिथोसाइट कोशिकाएं होती हैं ये स्टेटोलिथ या आटोलिथ नामक पदार्थ का स्रावण करती हैं, ये पदार्थ निकालती हैं और ये कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं तथा संतुलन का कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेटोसिस्ट पाई जाती है। स्टेटोसिस्ट किसमें पाई जाती है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से सी, ओबिलिया में स्टेटोसिस्ट पाई जाती है। आपको बता दें कि ओबिलिया Coelenterata संघ का जंतु है और इस संघ के जंतुओं में अल्प विकसित या प्रिमिटिव तंत्रिका तंत्र पाया जाता है, नर्वस सिस्टम पाया जाता है और इनमें स्टेटोसिस्ट नामक संतुलन अंग पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लैनुला लार्वा किसके जीवन चक्र में बनता है? प्लैनुला लार्वा किसके जीवन चक्र में बनेगा? तो ऑप्शन सही होगा बी, ओबिलिया के जीवन चक्र में बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिप्लोब्लास्टिक आगुहिका अवस्था पाई जाती है। डिप्लोब्लास्टिक आगुहिका अवस्था किसमें पाई जाती है? ऑप्शन सही होगा सी, समुद्री एनिमोन में डिप्लोब्लास्टिक आगुहिका अवस्था पाई जाती है। आपको बता दें कि डिप्लोब्लास्टिक उन जंतुओं को कहा जाता है जिनमें दो जननिक स्तर पाए जाते हैं, जर्म लेयर दो पाई जाती हैं, एक्टोडर्म और इंडोडर्म। अगर ट्रिप्लोब्लास्टिक होता तो उसमें तीन जननिक स्तर पाए जाते, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मेसोडर्म। जबकि दो जननिक स्तर हैं तो एक्टोडर्म और एंडोडर्म पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा सभी प्रकार के खाद्य पचा सकता है, इसे छोड़कर किस चीज को छोड़कर हाइड्रा सभी चीजों को पचा सकता है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से बी, स्टार्च को छोड़ करके हाइड्रा सभी चीजों को पचा सकता है। हाइड्रा में पाचन जो होता है ये इंट्रासेलुलर तथा एक्स्ट्रासेलुलर दोनों प्रकार का होता है, यानी अंतःकोशिकीय और बाह्य कोशिकीय दोनों प्रकार का पाचन पाया जाता है। और यह प्रोटीन, वसा तथा कुछ शर्कराओं का पाचन कर सकता है, लेकिन यह स्टार्च का पाचन नहीं कर सकता है। क्यों नहीं कर सकता अगर पूछा जाए? क्योंकि इसके पाचन से संबंधित इसमें एंजाइम ही नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओबिलिया के भोजन ग्रहण करने वाले ज्वाइट्स कहलाते हैं। ओबिलिया के भोजन ग्रहण करने वाले ज्वाइट्स क्या कहलाते हैं? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से डी, पॉलिप कहलाते हैं। जो ओबिलिया है ये एक बहुरूपी जंतु होता है, पॉलीमॉर्फिक एनिमल होता है और इसकी कॉलोनी में कई प्रकार के सदस्य पाए जाते हैं। इसमें से पॉलिप भोजन ग्रहण करने का कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा की किन कोशिकाओं को भ्रूणीय आरक्षण कहा जाता है? हाइड्रा की ऐसी कौन सी कोशिकाएं हैं? Which cells in hydra are called embryonic reserve? Option सही होगा इसमें से बी, अंतराली कोशिकाएं या इंटरस्टिशियल सेल्स। और इसके बारे में मैंने लेक्चर में डिटेल से समझाया था इंटरस्टिशियल सेल्स के बारे में। और इंटरस्टिशियल सेल्स टोटीपोटेंट होती हैं। टोटीपोटेंट अर्थात इन कोशिकाओं का जो रूपांतरण है किसी भी दूसरी अन्य प्रकार की कोशिकाओं में हो सकता है, इसीलिए इन्हें भ्रूणीय आरक्षण कहा जाता है, एम्ब्रियोनिक रिजर्व कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑरेलिया में रोपेलियम एक जटिल संरचना है। जो ऑरेलिया इसमें रोपेलियम एक जटिल संरचना है किसकी?
ऑप्शन सही होगा इसमें से डी, पांच संवेदी अंगों की। जो रोपेलियम है, रोपेलियम ऑरेलिया की एक संवेदी संरचना होती है, सेंसिटिव स्ट्रक्चर होता है और इसमें कुल तीन प्रकार के पांच संवेदी अंग पाए जाते हैं, जिसमें से ऑसेली, ऑल्फैक्टरी पिट्स, टेंटेकुलोसिस्ट ये पाए जाते हैं। आशा है आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।